रिखो आप जया रिखोंगा मेरे इस सेकंड वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूं और सात ही साथ मैं आपको धन्यवात देना चाहोंगी कि आपने मेरे पहले वीडियो को बहुत सब्सक्राइब और उसका इतना अच्छा रिस्पांस दिया मैं इस चैनल पे दो तरीके की वीडियो अपलोड करूँगी, पहला जिसमें English को कैसे इंप्रूव करें, Communication skills को कैसे इंप्रूव करें और दूसरा वीडियो जो होगा, वो Maths की Speed को और Maths को कैसे आसानी से समझें मैं पिछले छे साल से competitive exams को पढ़ा रही हूं और उस समय जब मैं मुझे कई बार लगता है कि concept तो clear है questions solve करने तो आता है maths के लिकिन speed उतनी नहीं है तो अगर क्योंकि competitive exam में accuracy and speed दोनों के जरुत होती है तो आएए हम speed को अपने maths की बढ़ाएं यह tricks बहुत simple है और यह मैंने अपने कई students पर आजमाएं भी हैं उन लोगों ने इन tricks को यूज किया है इसके अलावा एक चीज और भी important है कि six standard above के जो बच्चे हैं six standard and above के बच्चों को भी मैंने यह tricks सिखाई है और उनकी math के skills बहुत बहुत improve हो गई है यह बहुत जादा helpful है तो अगर आप इसको दो-चार दिन practice करते हैं और फिर इसी trick को अपनी calculation के दौरान use करते हैं तो results बहुत अच्छे मिलेंगे मेरे एक student के 99% आलाए थे MBA entrance exam में चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला trick यह पहला जो मेरा trick है इसमें यह है कि किसी भी number को यदि 5 से multiply करना हूँ तो कैसे करे multiplying any number by 5 किसी भी number को 5 से multiply करने के लिए देखे यह जो हमारी trick है यह दो rules पर बेस्ट है पहला rule कि यह है कि यदि आप 5 को 10 by 2 भी लिख सकते हैं 5 को 10 by 2 भी लिख सकते हैं और दूसरा किसी भी नंबर को 10, 100 या 10 के multiple से multiply करना आसान है, उस नंबर के आगे उतने number of zeros लगा दो, तो वो multiply हो जाता है उसका, तो अब देखें कि जैसे पहला मैंने इसमें संख्या ली है, 86 इंटू 5, तो मैं 86 इंटू 10 बाइ 2 कर देती हूँ, 5 की जगह मैं 10 बाइ 2 लिख देती हूँ, अब उस number का मैंने आधा कर लिया, 86 का आधा 43, तो ये हो गया, 86 इंटू 10 बाइ 2, तो 2 से divide किया, और 10 से multiply किया, यान इसे मैं आपको बताती हूँ, there are two simple steps, first half the number you want to multiply by 5, and second add 1 0 in the resultant number, for example, 86 into 5, 5 can be written as 10 by 2, so half of 86 is 43 and multiply it by 10, 43 into 10 is 430, तो है ना बहुत आसान ट्रिक, तो आई हे चले, अब कुछ numbers के साथ इसको करके, इस formula को use करके हम इसकी practice करते हैं, 44 into 5, तो देखे 44 का आधा करे, इसकी एक मैं सिंपल से trick बताऊं, बहुत ही कम शब्दों में, 44 का आधा करे, एक 0 और लगा दे, तो 44 into 5, यानि 44 into 10 by 2, 44 का आधा 22, 22 का आधे 0 और लगा दे, तो 220, 104 into 5, 104 into 10 by 2, 104 into 10 by 2, या 52, 52 के आगे, एक 0 और लगा दिया, क्योंकि 10 से multiply करना है उसको, 520, 86 into 5, 93 into 10, 930, 4440 into 5, 4440 into 5 के जगा, हम 5 के जगा लिख देते है, 10 by 2, 10 by 2 लिखने के बाद, 4440 का आधा, 2220 into 10, एक 0 और लगा दिया, तो 22,200, तो इस सरी के से हमने देखा कि, 4 deserts के एक number को मैंने 3 से भी कम seconds में solve कर लिया, 86660, तो 86660 का आधा किया, और उसमें 1 0 और लगा दिया, तो यदि simple way में बताऊं तो, जिस number को 5 से multiply करना है, उसका आधा करो, 1 0 और लगा दो, half the number and add 1 0, तो इस तरीके से हमने देखा कि, ये कितना आसान हो गया, और अगर इसके practice की जाए, तो ये उसके बादने 2 सेकिंड में भी होने लगते हैं, बट येस, practice makes a man perfect, practice बहुत जरूरी है, और इस practice को practical use में लाना भी बहुत जरूरी है, तो thank you so much for clicking the video, मैं इसके बाद भी आपके साथ जुड़ी रहूंगी, और मेरे नए वीडियो के साथ देखते रहे हैं, और practice करते रहे हैं, येदि आपको इससे सम्मंदित किसी भी तरह की कोई query है, तो comment box में जरूर अपनी query लिखें, या किसी भी तरह का कोई feedback है, और मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को subscribe करना न भूले, वीडियो को like करना न भूले, thank you so much once again, bye bye.